नमस्कार दोस्तों, आज स्वागत है आपका सभी का हमारे चैनल में। और आज हम बात करने जा रहे हैं फ्रेंच लैंग्वेज की। फ्रेंच एक बहुत ही पॉपुलर लैंग्वेज है और इसको मेरे हिसाब से सभी लोग बाग सीखना भी चाहते हैं, क्योंकि जिस लोगों को फ्रेंच आएगी वो फ्रेंच में बातें कर सकते हैं और एक अपना अलग ही इंप्रेशन जमा सकते हैं। तो फ्रेंच लैंग्वेज के आज बहुत सारे डिप्लोमास कोर्सेज चल रहे हैं। तो आप लोगों को पहले फ्रेंच के बारे में थोड़ा आज हम अल्फ़ाबेट के बारे में जानकारी देंगे और उसके बारे बाद में कोर्स और डिटेल्स के बारे में हम आपको जानकारी देते रहेंगे। तो अगर आपको लैंग्वेज सीखने में इंटरेस्ट है या आप नई नई लैंग्वेज सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ बने रहिए और देखते रहिए ये चैनल। आज हम बात करते हैं अल्फ़ाबेट की, यानी कि हमारे जो फ्रेंच है और इंग्लिश के अल्फ़ाबेट में कोई डिफरेंस नहीं है, क्योंकि उसके भी 26 अल्फ़ाबेट होते हैं और इंग्लिश में भी 26 अल्फ़ाबेट होते हैं। तो वो लिखे कैसे जाते हैं, बिल्कुल उसमें भी कोई डाउट नहीं है, आपने वो अच्छी तरह से याद किए हुए हैं। मेरा मतलब है कि आपने A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U W X Y Z पढ़े होंगे, तो उसी टाइप से वो अल्फ़ाबेट भी होते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि फ्रेंच में अगर हमको फ्रेंच लिखना है तो फ्रेंच को फ्रेंच अगर वर्ड का प्रयोग करें देखाएं तो वो ऐसा ही लिखा जाएगा, लेकिन अगर हम पढ़ने की बात करेंगे तो वो अलग बात हो जाएगी। ये नहीं कह सकता कि मैं वहाँ पे चीज़ें ऐसी ही लिखी जाती हैं, लेकिन मेरा मतलब ये है कि हमारी जो ए बी सी डी है वहाँ पर भी वही A B C D work करती है, बस उसका पढ़ने का तरीका थोड़ा अलग है। तो आज मैं आपको बताता हूँ वहाँ पे लोग आप पढ़ते किस टाइप से हैं, तो मैं आपको ज़रा थोड़ा बताता हूँ। देखिए, ए को वहाँ पे आ पढ़ा जाता है, क्या पढ़ा जाता है? आ। और बी को बे पढ़ा जाता है, और सी को से पढ़ा जाता है, और डी को दे पढ़ा जाता है, और ई को हमारे वहाँ पे यानी फ्रेंच में आ पढ़ा जाता है, एफ को एफ पढ़ा जाता है और जे को जे पढ़ा जाता है, एच को वहाँ पे आस पढ़ा जाता है, आस, और आई को हम वहाँ पे ई पढ़ा जाता है, और जे को जी पढ़ा जाता है, के को के पढ़ा जाता है, और एल को एल पढ़ा जाता है। यानी कि वहाँ पे एम को एम पढ़ा जाता है और एन को एन पढ़ा जाता है, और जो ओ है इस ओ को ओ पढ़ा जाता है, पी को पे पढ़ा जाता है पे, और क्यू को क्यू पढ़ा जाता है, आर को एर पढ़ा जाता है और एस को एस पढ़ा जाता है, टी को ते और यू को यू पढ़ा जाता है, वी को वे और डब्ल्यू को डब्ल्यू वे, और एक्स को ई एक्स पढ़ा जाता है, वाई को ई ग्रे और जेड को जेड पढ़ा जाता है। यानी कि हमारे अल्फ़ाबेट यानी कि अल्फ़ाबेट आज ही ख़त्म होते हैं। और देखिए, अगर आपको आज कंटिन्यूस आज जो हमने वर्क दिया है, यानी कि फर्स्ट डे में जो वर्क हुआ है, आप उसको प्लीज़ नोट कर लें और अगले टाइम के जो अगला चैप्टर आएगा, सेकंड चैप्टर यानी सेकंड डे जो होगा हमारा, उस तक आप इसको लर्न कर लें। और लर्न करने के बाद आप देखेंगे कि आप बहुत ही जल्दी यानी कि केवल थर्टी डेज़ के अंदर आप बहुत ही अच्छे से फ्रेंच सीख पाएंगे। अगर आप थर्टी डे कंप्लीट नहीं कर पाते हैं तो कोई बात नहीं, आप कम से कम फिफ्टीन डेज़ तो देखें, क्योंकि फिफ्टीन डेज़ देखने के लिए आप इतना कर सकते हैं कि आप लगभग नॉर्मल सी चीज़ें आप पढ़ पाएँ। तो प्लीज़ देखते रहिए और बने रहिए हमारे साथ। Thank you.